नमस्कार, bihar ki awaz में आपका स्वागत है। हम हाजिर हैं आपके सामने अभी तक की कुछ प्रमुख खबरों के साथ। खबर की शुरुआत करते हैं उजियारपुर थाना अंतर्गत लखनीपुर महेशपट्टी पंचायत से, जहां एम आर जनता कॉलेज लखनीपुर महेशपट्टी कॉलेज के दर्जनों छात्रों को प्रायोगिक परीक्षा का प्रवेश पत्र नहीं मिलने के कारण प्रवेश पत्र से वंचित छात्रों ने कॉलेज परिसर में जमकर हंगामा किया। कॉलेज में प्रवेश पत्र से वंचित छात्रों के द्वारा कॉलेज के उपस्करों को भी क्षति पहुंचाई गई है। उपस्थित छात्रों ने कॉलेज प्रधान पर आरोप लगाते हुए कहा कि कॉलेज के प्राचार्य के द्वारा छात्रों को गुमराह किया जा रहा है। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा जारी प्रायोगिक परीक्षा की तिथि समाप्त होने के कगार पर है, लेकिन कॉलेज के प्राचार्य के मनमानी के कारण अभी तक दर्जनों छात्रों का प्रायोगिक परीक्षा का प्रवेश पत्र नहीं मिल पाया है, जिससे वंचित छात्र का एक वर्ष बर्बाद हो गया। इन्हीं कारणों से छात्र उग्र हो गए और कॉलेज में तोड़फोड़ शुरू कर दी। गुस्साए छात्रों ने कॉलेज में रखे बेंच, डेस्क, कॉलेज का प्रिंटर, कुर्सी, टेबल सभी को तोड़ दिया। तत्काल इस घटना की सूचना स्थानीय थाना को दी गई। स्थानीय पुलिस कॉलेज पहुंचकर मामला को शांत कराया तथा मामले की छानबीन में जुट गई है। प्राप्त जानकारी के अनुसार बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना के द्वारा अंतर स्नातक इंटर के छात्रों का प्रायोगिक परीक्षा की तिथि 16 जनवरी से 25 जनवरी 2019 तक निर्धारित की गई है, लेकिन एम आर जनता कॉलेज के पूर्व प्राचार्य और वर्तमान सचिव के कारण छात्रों का भविष्य बर्बाद हो रहा है। पूर्व प्राचार्य ने दर्जनों छात्रों से नामांकन और परीक्षा फॉर्म भरवाने के नाम पर हजारों रुपए की ठगी कर ली है। आम आदमी पार्टी के प्रखंड अध्यक्ष उजियारपुर के श्याम शर्मा तथा लखनीपुर महेशपट्टी के पूर्व मुखिया सह रालोसपा जिला महासचिव मोहम्मद रिजवी उर्फ भाईजान कहते हैं कि एम आर जनता कॉलेज का पूर्व से विवादित इतिहास रहा है, इसलिए विभाग को चाहिए कि इस कॉलेज से संबंधित सभी दस्तावेजों की जांच करते हुए विभागीय कार्यवाही की जाए। ज्यादा जानकारी के लिए आप हमें YouTube channel, Facebook, Twitter, Instagram तथा हमारी वेबसाइट www.biharkiawazonline.wordpress.com पर भी सर्च कर सकते हैं। तब तक बने रहिए bihar ki awaz के साथ। नमस्कार।
आज कॉलेज में किस कारणों से हंगामा हुई है और टूट फूट हुई है?
आज लगभग ग्यारह बारह ग्यारह बजे के आसपास हम लोग गांव में ही एक पंचायत में बैठे हुए थे, जहां पे हम लोगों को सूचना मिली कि कॉलेज में कुछ छात्रों द्वारा तोड़फोड़ की जा रही है, जिसपे हम लोग अपने मुखिया जी के साथ हम लोग जब आए यहाँ पे तो छात्रों द्वारा कुछ कुर्सी बेंच टूटा हुआ पाया और जैसा कि छात्रों से बात करने पर हम लोगों को यह मालूम चला कि उन लोगों ने इस स्कूल के माध्यम से इंटर का फॉर्म भरा था और उन लोगों का एडमिट कार्ड नहीं आया था। स्कूल प्रशासन से पूछने पर वो लोग एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप कर रहे थे।
और तब तक पुलिस भी आ चुकी थी और पुलिस हस्तक्षेप करके इस मामले को शांत करा चुकी थी और इससे संबंधित कुछ लोगों को थाने पर बुला लिए थे और आगे थाना प्रभारी क्या कार्रवाई किए हैं कल पता चलेगा। लेकिन हम लोग एक ग्रामीण के नाते, आम आदमी पार्टी के प्रखंड अध्यक्ष के नाते हम इस आज की जो घटना हुई है उसकी हम कड़े शब्दों में निंदा करते हैं और हम अपने जिला के जिलाधिकारी जी से और शिक्षा विभाग के तमाम पदाधिकारी से यह मांग करते हैं कि ऐसे इस कॉलेजों को चिन्हित करके जो सिर्फ फॉर्म भरवाने का काम करते हैं और जो आज का जो घटना हुई है, जो जिस बच्चों का एग्जाम छूट गया है, उनका जो साल बर्बाद हुआ है, उसकी पूरी तहकीकात करके जो भी उचित कार्रवाई हो वो किया जाना चाहिए।
क्या नाम हुआ?
श्याम कुमार शर्मा, आम आदमी पार्टी प्रखंड अध्यक्ष।
कॉलेज पर जो आज हंगामा किया गया छात्रों के द्वारा, उसके बारे में आपका क्या कहना है?
कॉलेज पर हंगामा हुआ, हम लोगों को मालूम हुआ, हम लोग वहाँ गए, वहाँ जा कर के विद्यार्थी लोगों को समझाए बुझाए, है नहीं, और वहाँ का जो है प्रोफेसर लोगों से जब पूछताछ करना शुरू किए तो वो लोग एक दूसरे पर जो है अपना थोप रहे थे, कोई अपना गलती स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं थे। बच्चे लोगों के साथ जो हुआ ये बहुत खराब बात हुआ है, है ना? इसमें जो है बच्चे लोगों के भविष्य के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। जो भी कॉलेज प्रशासन है कुछ बोलने के लिए तैयार नहीं है। हम लोग को जाने से पूर्व थाना प्रभारी आए और यहाँ के आकर शांति जो है बनाए और कुछ लोगों को जो है यहाँ से ले गए पकड़ करके, है ना। अभी तक तो शांति है, लेकिन हमको अंदाज नहीं बुझा रहा है कि शांति रहेगा। जितना बच्चा लोग आक्रोश में है, किसी को अभी बहुत बच्चे ऐसे हैं जिसको एडमिट कार्ड तक नहीं दिया गया है। बच्चे लोग जो है आक्रोश में तो हैं ही, उनके जीवन का सवाल है। हम लोग पार्टी की तरफ से मांग करते हैं कि इसका उच्च स्तरीय जांच हो। मैं राष्ट्रीय लोक समता पार्टी का जो है पंचायती राज प्रकोष्ठ के जिला अध्यक्ष हैं। मांग कर, मेरा नाम रिजवी उर्फ भाईजान हुआ।
आपका नाम?